They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज हम आपको बताएंगे स्प्लेंडर के हमने जब ट्रैक्टर वाले टायर डलाए तो चार महीने चलाने के बाद इसमें क्या क्या problem आ रही है।
आइए देखते हैं, बैठ मजा आएगा।
तो टायर डलाने में जो जो फ़ायदा हुआ वो तो सबको मालूम ही है, पर बहुत से लोगों ने पूछा इससे कोई problem तो नहीं होती, तो मैं आज आपको इसमें होने वाली problem के बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले इसकी problem जो है वो आप लोग देख ही सकते हैं कि इसमें कितना कीचड़ उछलता है। बरसात के लिए ये बहुत ही बहुत ही
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
बेकार है, समझो पीछे वाला जो बैठता पूरा उसके चिट्टे चिट्टे हो जाती हैं।
अच्छा बात।
तो जो हमारे पीछे चलते हैं उनको भी कई problem होती हैं कि चिट्टे जैसे बहुत तेज़ उछलती हैं, तो हमें धीमे गाड़ी चलानी पड़ती है इसकी वजह से। तो ये सबसे पहली problem हम लोग को फेस करनी पड़ती है। तो इसकी जो दूसरी problem है वो इसके टायर की ग्रिप की है।
लो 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 सुनो क्या, ये भी मेरी गलती है।
नहीं भाई मेरी गलती है।
नहीं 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 मेरी गलती है। नहीं बाबा नहीं, मेरी गलती।
कि जैसे ये गुटके बने हुए हैं, ये ही कीचड़ यही फेंकते हैं, और ये थोड़ा सीधी सीधी चलाने में चाहे जितनी तेज़ चलाओ कोई दिक्कत नहीं रहती, पर थोड़ा सा लहराओगे तो बहुत तेज़ लहरती है, इसमें गिरने का बहुत खतरा रहता है। इस मारे इसको बहुत आराम से चलाना पड़ता है। और इसी के चक्कर में यहाँ ये लाइट जिस कीचड़ फेंकती है, जो हमने लाइट यहाँ लगवाई हुई थी उसका तार भी टूट गया है, वो यहाँ हमने बांध दिया है। इतना कीचड़ फेंकती है कि हमें ये बरसाती बनवा के लगवानी पड़ी लोहे की, क्योंकि पुरानी वाली इसमें गल गई थी। और ये सारे मौसम के लिए बेस्ट है, बस बरसात में इसको चलाने में बहुत दिक्कत आती है, इस मारे बरसात में इसको बहुत कम चलाते हैं। और कीचड़ तो आप लोग जानते हैं कितना फेंक रही है ये। बरसात में सारी चीज़ तो बुरी है, बस एक चीज़ बहुत बेहतरीन है, ये पानी में और कीचड़ में कहीं फिसलती नहीं है, आसानी से निकल जाती है और गाड़ियों के मुकाबले। अब मेन बात पे आते हैं इसके माइलेज पे, जो कि हमसे बहुत लोग ने पूछा है भाई गाड़ी का माइलेज तो कम हो गया होगा। तो हाँ भाई, गाड़ी का माइलेज बिल्कुल कम हो गया है। अब गाड़ी बीस बाईस का माइलेज दे रही है, जो कि कंपनी में साठ पैंसठ का क्लेम करती, पर ये गाड़ी बीस बाईस का माइलेज दे रही है। वो सिर्फ इसलिए क्योंकि हमने इसमें टायर चेंज किए हैं और ये वाले एलॉय लगाए। एलॉय इसके बहुत भारी हैं, इस मारे माइलेज गाड़ी का बीस बाईस का बचा हुआ है। तो यहाँ का व्यू देखिए कितना मस्त हो गया है, जहाँ हम लोग वीडियो बनाने आए हैं। तो ये थे इस टायर और रिम के कुछ फैक्ट जो कि हमें कमेंट में कई लोगों ने हमसे पूछा है। तो हमने कहा चलिए आप लोग के साथ शेयर करते हैं कि इसका माइलेज क्या है और इसका टायर में क्या-क्या दिक्कत आती है। I hope आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो और कमेंट करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो।
They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful.